750 से ज्यादा हड़ताली शिक्षकों को नोटिस, 50 सस्पेंड। मांगों को लेकर 13 सितंबर से चल रही है हड़ताल भोपाल। आंदोलनकारी कर्मचारियों और शिक्षकों के प्रति सरकार ने सख्त रवैया अपना लिया है। आजाद अध्यापक शिक्षक संघ के बैनर तले जारी हड़ताल में शामिल शिक्षकों को नोटिस थमाए जाने और सस्पेंड करने का सिलसिला जारी है। हड़ताल में शामिल स्कूल शिक्षा विभाग और जनजातीय कार्य विभाग के 750 से ज्यादा शिक्षकों को नोटिस दिए गए हैं, जबकि 50 से ज्यादा शिक्षकों को सस्पेंड कर दिया गया है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष भरत पटेल को भी शनिवार को सस्पेंड करने के आदेश जारी किए गए थे। इसके विरोध में शिक्षक और कर्मचारी संघ लामबंद हो गए हैं। राजधानी में गुरुजी संयुक्त मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राकेश पटेल के नेतृत्व में रविवार अवकाश के बावजूद प्रतिनिधियों ने कलेक्टरेट पहुंचकर ज्ञापन सौंपा। अधिकारी कर्मचारी संयुक्त मोर्चा के संरक्षक भुवनेश कुमार पटेल ने कार्रवाई की निंदा करते हुए कहा कि आंदोलनकारी कर्मचारियों पर यह कार्रवाई अलोकतांत्रिक है। मप्र शिक्षक कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष सक्सेना ने निलंबन की निंदा करते हुए कहा कि सरकार की यह कार्रवाई अलोकतांत्रिक है। शिक्षक कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष सतीश शर्मा ने कहा कि एक तो सरकार शिक्षकों की जायज मांगें पूरी नहीं कर रही है, दूसरी तरफ ऐसी कार्रवाई कर रही है जो सही नहीं है। भरत पटेल ने कहा कि पिछले दो साल से हमें शांतिपूर्वक धरने की परमिशन तक नहीं दी जा रही है। जायज मांगों को लेकर आंदोलन किया तो निलंबन की कार्रवाई की जा रही है। सोमवार से आमरण अनशन किया जाएगा। गौरतलब है कि संघ के बैनर तले 13 सितंबर से हड़ताल की जा रही है। इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे आल पर सेट कर दे। धन्यवाद।